माला जो हम सब पहनते हैं, Tulsi mala पहनने के भी कुछ नियम है, ऐसा कोई ज़रूरी इतना वो नहीं है कि हम बिल्कुल अटल ही हो जाएँगे, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ कुछ होते हैं नियम, जैसे मैं आपको बताती हूँ। तो पहले तो दोबारा हरे कृष्णा, क्योंकि मैं तुलसी जी के बारे में बताना चाह रही हूँ। तो तुलसी जी जो माला है, ये ज़्यादातर हम जो जो भी हम सब विष्णु जी और कृष्ण जी के भक्त हैं, वो Tulsi mala डालते हैं अपने गले में और बहुत सुंदर भी लगती है। आजकल तो एक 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 से एक सुंदर सुंदर Tulsi mala आ रही है और Tulsi mala कई गोल्ड में भी बनवाते हैं, जैसे मैंने भी आपको बताई थी। तो इस तरह से आप Tulsi mala को आपका मन है तो Tulsi mala अगर आपने पहननी है, बस उसका ये छोटा सा ही एक नियम है। आपको जिस दिन भी आपको Tulsi mala आप लाए हो, आपको Tulsi mala ये डालनी है तो आपको सोमवार, बुधवार और वीरवार, वैसे तो हर दिन में आप कभी भी डाल सकते हो, सबसे बेस्ट एकादशी होती है, कार्तिक मास होता है, बट अब जैसे अब अब हमने लेना तो अब तो कुछ नहीं ऐसा आ रहा, तो आप ये जो दो तीन बार है तो सोमवार, बुधवार, वीरवार, तो आप इस हिसाब से Tulsi mala ले आइए, ला के उसे आप गंगा जल से छींटा दे दीजिए या धो दीजिए, जैसे भी आपको सही लगे। वैसे छींटा ही देते हैं क्योंकि धोने में फिर गीली हो जाएगी, तो सूख वैसे कपड़े से पोंछ लीजिए, नहीं तो उसके बाद इनकी धूपबत्ती कर लीजिए Tulsi mala की, ऐसे जोत बत्ती धूप वगैरह दिखा के। तो आपको जिस दिन पहननी है आप मंदिर जाइए, पहले मंदिर में तुलसी जी जो माला है वो ले जाइए और ठाकुर जी के सामने जहाँ उनका मंदिर है, विष्णु भगवान जी या ठाकुर जी, वहाँ पे रख दीजिए। रखने के बाद आप हाथ जोड़िए है और प्रार्थना कीजिए कि ये विष्णु भगवान जी, हे ठाकुर जी, मैं ये Tulsi mala अपने गले में धारण कर रही हूँ, आप अपना आशीर्वाद दीजिए और जो भी इससे संबंधित नियम है मैं उसे निभा सकूँ और मेरे से कोई गलती हो जाए तो क्षमा कीजिए। इस तरह से आपसे बोल के आप आ जाइए। फिर आप जो मैंने दिन बताए हैं, मंडे, वेडनेसडे और थर्सडे, तो आप ये वो माला अपने गले में डालिए। डालने के बाद आपने माला गले में डाल ली, उसके बाद आपको वैसे ज़्यादा कोई नियम नहीं है, बस यही होता है कि अगर हम Tulsi mala गले में ग्रहण ग्रहण करते हैं तो उनका नियम यही होता है कि आपको कभी भी उतारनी नहीं होती माला, चाहे किसी को जन्मदिन में जाना हो, चाहे किसी की शोक सभा में जाना हो, चाहे मतलब कि आप, आप आपस में कुछ संबंध भी बना रहे हो, तो Tulsi mala आपको गले से नहीं उतारनी, या किसी शादी ब्याह में भी जाना हो। देखिए मैं आपको खुल के बता रही हूँ और इसे बताने में मुझे कुछ भी झिझक नहीं आती, क्योंकि ये सब हम गृहस्थ आश्रम है तो ये सब जायज़ ही होता है। तो ये देखिए, ये Tulsi mala को आप जब गले में डालें डालेंगे तो जो सबसे बड़ा नियम है वो यही होता है कि आपको प्याज लहसुन नहीं खाना।
जो मतलब कि आजकल बहुत कम लोग हैं जो ये भी कर पाते हैं। चलो हमने, चलो घर में नहीं बनाया प्याज लहसुन, लेकिन अगर हम किसी शादी ब्याह में जा रहे हैं और हमें खाना भी उनमें सब में डला होता है, खाना भी पड़ जाता है, लेकिन अब मजबूरी है, क्या करें। तो मैं बस यही कहूँगी कि कलयुग है, बार बार मैं यही कहती हूँ, कलयुग है। कलयुग में आप कहते हैं ना, कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमर नर उतरे हु पारा। तो आपको कलयुग में कहते हैं ना, घर के अंदर भी बैठे हो, कहीं कुछ भी काम करो, अगर ठाकुर जी का नाम ले लो, लेते रहो तो उसमें भी इंसान तर जाता है। तो मैं तो यही कहूँगी कि वैसे तो खाना ही नहीं चाहिए, लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पा रहा तो Tulsi mala आप डालिए, दिन रात आप प्रभु का नाम लीजिए, बाकी ठाकुर जी अपने आप पार उतारेंगे आपको। तो यही इसके नियम होते हैं, बाकी Tulsi mala के ऐसे कोई नियम नहीं होते। बस ये है कि इन्हें आप फिर कभी मत उतारना, जैसे आप पहनेंगे। और Tulsi mala अपने गले की किसी को दूसरे को भी नहीं देनी चाहिए। और जब हम जैसे हमने अभी Tulsi mala गले में डाल ली है, तो गले में डालने के बाद आपको उतारनी पड़ जाती है, तो आप उतारें और फिर तुरंत उसको या तो दूसरी, जैसे टूट गई है या कुछ है तो हम दूसरी पहन सकते हैं लेके, लेकिन आप किसी को अपनी ये उतरी हुई माला मत दीजिए। तो ये Tulsi mala के छोटे-छोटे नियम हैं। अगर देखा जाए तो इंसान बहुत बड़े भी कर सकता है, लेकिन अगर आप सच्चे मन से सेवा पूजा करते हो तो ये नियम भी कोई बड़े मायने नहीं रखते हैं, आप आराम से कर सकते हो ये सेवा पूजा। तो मैंने और तुलसी जी के पास तो वैसे भी इनकी सेवा पूजा ज़रूर करनी चाहिए। तो तुलसी जी का पौधा तो जहाँ पे विष्णु भगवान जी वहाँ तुलसी मैया होनी होनी है। तो इसलिए मैंने आपको ये बताया कि तुलसी जी पे आप घी का दीपक जलाइए, इनकी सेवा पूजा कीजिए, विष्णु भगवान खुश, तुलसी मैया खुश, तुलसी मैया खुश, विष्णु भगवान जी खुश। तो आपको ये मैंने वीडियो दी कि Tulsi mala पहनने के नियम और शालिग्राम जी को रखने के नियम क्या है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। और सभी को राधे राधे। और नया साल आने वाला है, आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ। और आप ये ज़रूर बताना आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और कोई गलती हो तो क्षमा करना। जय श्री राधे।
ਹਾਏ ਕਿੰਨੀ ਠੰਡ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਠੰਡ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਰਜਾਈ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ। ਊ, ਬਹੁਤ।